Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, स्वागत है आपका अपने चैनल Billion Education पे। ये आपके 12th की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर है 6, जिसका नाम है सेकेंडरी सेक्टर। गाइस ऑलमोस्ट इसको सिर्फ मेरे को 2-3 लेक्चर ही लगेंगे, छोटे वो भी लेक्चर्स, बड़े लेंथ के नहीं। इसके बाद एक टर्शरी रहेगा और एक और चैप्टर जो मैं वन शॉट लेने वाला हूँ। टर्शरी का ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया, तो बहुत जल्द आपका ज्योग्राफी भी खत्म हो जाएगा। तो guys start revising the material. Exam dates भले आए चाहे ना, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली कि सबको पता है कि मार्च या, अ, अप्रैल तो हो ही जाएंगे मोस्ट परफेक्टली। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इंडस्ट्रियल रीजन से स्टार्ट करना था। Industrial regions are unevenly distributed because of factors affecting industrial locations are not the same everywhere. जैसे कि अगर आप लेंगे जो आयरन के सोर्स है हमारे इंडिया में, ठीक है, वो कहाँ पे ज़्यादा है, वो आप पाओगे कि जहाँ पे हमारे छोटा नागपुर प्लेटू है वहाँ पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है, वहाँ पे हम इजीली कर भी सकते हैं। अब वहाँ पे क्या कार की इंडस्ट्रीज़ भी वहाँ पे है? नहीं, तो इंडस्ट्रीज़ भी बहुत सारी कुछ अलग-अलग सेटल हैं और पूरे वर्ल्ड में भी। अब जैसे कि हमारी आयरन मेकिंग वहीं पे सेंटर्ड है, कहीं कहीं पे आयरन इंडस्ट्री जो रॉ मटेरियल उसके नज़दीक नहीं है, कहीं और पे है, तो अलग-अलग नेचर है उनका। Industries tend to concentrate in few pockets because of earlier mention favourable factors. जैसे कि किसी के लिए, आ, जो रॉ मटेरियल है वो नज़दीक है, किसी के लिए मार्केट नज़दीक है, किसी के लिए देखते हैं कि पेरिशेबल प्रोडक्ट था जो उनका, उम, जैसे कि, आ, उनका जैसे कि हम लोग फ्रूट मटेरियल ले लें तो वो पेरिश हो जाता है, तो जो फेवर करेगा उस हिसाब से इंडस्ट्रीज कुछ पॉकेट्स में ही रहते हैं। The pockets having high concentration of industries are known as industrial regions. पूरे वर्ल्ड में यूएस जैसे हो गया, या हमारा यूरोप हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, चाइना हो गया, हम्म, तो तियान जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि, अ, उनके जिनजियांग प्रोविंस या हम लोग कोई प्रोविंस का नाम लेते हैं, उनका बीजिंग क्यों फेमस है, तो वो इंडस्ट्रियल जोन्स होने चाहिए। तो वैसे हमारे इंडिया में भी इंडस्ट्रियल जोन्स हैं, एक पर्टिकुलर जगह पे, जैसे ये पूरा देश है लेकिन कुछ पॉकेट्स में बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज हैं, तो उस जोन को हम लोग क्या बोलेंगे, इंडस्ट्रियल रीजन। सिंपल सा है दोस्तों, ज़्यादा कुछ इसमें खास नहीं है।
अब major industrial regions of the world. Industrial regions are those area where concentration of industries has occurred due to favorable geo economic condition. और आपको मालूम है जियो इकोनॉमिक कंडीशन के अलावा गवर्नमेंट की पॉलिसी भी होनी चाहिए। जियो इकोनॉमिको पॉलिटिको पॉलिटिकल कंडीशन लिख सकते हैं आप लोग, जहाँ पे नेचर भी सपोर्ट कर रहा है, क्लाइमेट भी सपोर्ट कर रहा है, साथ ही साथ पैसा भी वहाँ पे मिल जा रहा है और पॉलिटिकल गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है, तो वहाँ पे पाओगे कि बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री कॉन्सेंट्रेट होती हैं और वहाँ पे ज़्यादा चांसेस हैं कि उन इंडस्ट्री के आजू बाजू और इंडस्ट्रीज भी सेटल होती जाएं। दोस्तों, these are the areas within which manufacturing industry is carried out on a relatively large scale, employing large proportion of working population. Guys also ये यूपीएससी में ये जो आप पूरा पढ़ रहे हैं सब यूपीएससी की पढ़ाई है, आपको इसी तरह से पढ़ना होता है, सिर्फ तरीका किसी किसी सर टीचर का अलग होगा बताने का, बस नोट्स मेकिंग का अलग तरीका होगा जिससे कि मेंस में अलग राइटिंग प्रैक्टिस हो जाती है, अलग आंसर प्रेजेंट होता है। अदरवाइज ये मटेरियल्स हमने पढ़ा हुआ है सब। तो गाइस क्या होता है, अब यहाँ पे देखिए इतने सारे इंडस्ट्रीज हैं, तो टेक्नोलॉजी भी है, नई नई मशीन्स भी होंगे, उसी तरह से जो काम करेंगे टेक्नोलॉजी पर उसी हिसाब से यूथ होगा, वो यूथ उसमें इन्वॉल्व रहेगा, तो वर्किंग पॉपुलेशन मतलब सब लोग जितने काम कर सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा जॉब जनरेट होता है। Some of the characteristic feature of industrial regions are, उसके फीचर्स क्या है, एग्लोमरेशन ऑफ इंडस्ट्री। एग्लोमरेशन मतलब क्या होता है, कई सारी इंडस्ट्री से आयरन के बाजू में steel industry, coal industry, water industry भी रहेगी जो सब प्रोवाइड करती रहेगी। इसी तरह से आप पाओगे कि आयरन स्मेल्ट इंडस्ट्री, फिर कोई कोई आ, रेलवे के पटरियाँ बनाता होगा, कार भी बनाता होगा, बहुत सारी इंडस्ट्री उसके अराउंड। अभी इस इंडस्ट्री को सर्व करने के लिए सर्विस सेक्टर होते होंगे, रोड बनाने पड़ेंगे, सीमेंट इंडस्ट्री हो जाएगी, बहुत सारी इंडस्ट्री जमा हो जाती हैं। और वहाँ पे क्या रहेगा, dense population growth, large labour force. Population growth बहुत तेज है क्योंकि लोग जॉब करने के लिए भी वहाँ पे जाएंगे, तो ऑलरेडी जो बचे हुए उनके मतलब वहाँ पे रह रहे हैं उनके बच्चे बच्ची रहेंगे, और जो बाहर से उस तरफ जा रहे हैं वो भी वहाँ पे पॉपुलेशन बढ़ा रहे हैं। और लार्ज लेबर फोर्स, बहुत ज़्यादा काम करने वाले लोग हैं। Employment to large working populations, आप पाओगे वर्किंग पॉपुलेशन की डेफिनेशन जब हम देखते हैं तो पंद्रह से लेके हम लोग फिफ्टी नाइन या सिक्सटी फाइव तक कैलकुलेट करते हैं। तो आप बोलेंगे सर इसमें तो बच्चा भी आ गया, तो जनरली यही है। अब जब ये एज है तो इसमें से मैक्सिमम नंबर ऑफ लोग यहाँ पे जॉब करते हुए पाए जाएंगे। आप देख लो अपने मुंबई भी इसका एक एग्जाम्पल है।
हर कोई बूढ़ा होते हुए भी काम करता है जब तक कि उसका चलना फिरना बंद ना हो जाए। Large banking and credit facilities, large देखिए हर एक आप रास्ते पे चलिए, हर एक दो मिनट पे आपको बैंक की फैसिलिटी मिल जाएगी। क्रेडिट फैसिलिटी मतलब लोन देने की फैसिलिटी, ना ही बैंक और लोग भी रहते हैं लोन दे सकते हैं, साथ ही साथ आप अपना पैसा भी जमा कर सकते हैं। A large network of transportation, बिना रास्तों के लोग कहाँ से घूमेंगे, कैसे गाड़ी से, हेलीकॉप्टर से तो घूम नहीं सकते, तो नेटवर्क ऑफ ट्रांसपोर्टेशन बहुत स्ट्रॉन्ग होगा, चाहे वो एयर हो, रोड हो, रेल हो या वाटरवे हो, आप ये सब का प्रेजेंस मुंबई में पाओगे। I know many of students are not from Mumbai, but Mumbai में गाइस ये सब फैसिलिटीज़ हैं। एक्सेलेंट कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़, आप पाओगे कि हम मुंबई में ये कंप्लेन नहीं करते कि नेटवर्क नहीं पकड़ रहा है, एज़ कंपेयर टू जब हम गांव में जाते हैं तो बोलते हैं यहाँ पर जियो का नेटवर्क पकड़ता है, यहाँ पे एयरटेल का कहीं कहीं पकड़ता है, यहाँ कहीं कहीं वोडाफोन का पकड़ता है, तो ये डिबेट रहता है। लेकिन जो इंडस्ट्रियल जोन है वहाँ पे ये डिबेट नहीं रहता है। ये गाइस ये तो हमें याद करना रहता था, अगर आप लोग बोलेंगे तो हम मैं ये करवा भी दूंगा, ठीक है। जैसे पर्थ कौन सा जोन है, पर्थ में क्या पाई जाती है, वहीं पे ईस्टर्न कोस्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया में कौन सी इंडस्ट्री है, एडिलेड, मेलबर्न, तो ये तो लोकेशन तो हो ही जाएंगे। जैसे मैं बीजिंग के बारे में बोल रहा था आप लोग को, देखिए बीजिंग के बारे में बोल रहा था ना, तो ये सब हम लोग का मंचूरियन रीजन, तो आपका जो मंचूरियन रीजन में क्या होगा गाइस, वहाँ पे जो चाइना का आयरन और उससे भी रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ हैं। ईरल वोल्गा रीजन, वोल्गा एक रिवर है और रशिया की, तो ये सब सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन क्या ये आप लोग के लिए महत्वपूर्ण होगा, क्या आप लोग जानना चाहते हैं, कमेंट करिए, मैं तो बताने को रेडी ही हूँ। बहुत सारी जगहों पे इसने क्या किया, जैसे कि आप देखिए ये गाइस जो जोन्स है, जो देखिए साउथ ईस्ट एशिया अमेरिका, जो साउथ अमेरिका है उसके सिर्फ कंट्री का नाम लिख दिया। देखिए साउथ ईस्ट ऑफ ब्राज़ील, ये आप लोग तो पढ़े ही हो अपने टेंथ स्टैंडर्ड में, क्यों साउथ ईस्ट ऑफ ब्राज़ील और ईस्टर्न ब्राज़ील बहुत डेवलप है। वेनेजुएला एक कंट्री ऑयल रिलेटेड। अर्जेंटीना का देखिए अगेन ये पार्ट, क्योंकि यहाँ पे गाइस ऑयल बहुत मिलता है, सी कोस्ट से ऑयल बहुत निकलता है, प्लस फिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। अब आते हैं दोस्तों सीधा क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज। अच्छा गाइस ये जो इम्पोर्टेंट है इकोनॉमिक कॉरिडोर जो गवर्नमेंट का है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, पढ़ लेना। मैं कुछ जगहों पे मैंने बॉक्स मटेरियल कराया था लेकिन बच्चे उतना पढ़ नहीं रहे थे तो मैंने भी इसे छोड़ दिया। तो ये देखिए क्या होता है, industrial economic corridor are the special areas along the main transport routes which have been selected to give thrust to industrial economic development in the country. तो समझिए दिल्ली से लेके मुंबई तक कोई रास्ता है, इसके आजू बाजू कुछ अच्छे जोन है जहाँ पे ज्योग्राफी, क्लाइमेट और इकोनॉमिक प्लस गवर्नमेंट की पॉलिसी सपोर्ट कर दे, तो ये जोन्स को डेवलप किया जाता है। यहाँ पे इंडस्ट्रियल हब हो जाएंगे, जॉब क्रिएट होगा, देश का भला हो जाएगा। The corridors involve multiple development project including development in transport, urban development, environment management. ये सब यहाँ पे जो दिल्ली मुंबई के बीच में ऐसे रास्ते होंगे तो वो सब पूरे रास्ते को जो भी जो भी नेटवर्क है उसको डेवलप किया जाएगा। रास्ते को समझने का मतलब ये नहीं कि रास्ता मतलब रोड बहुत अच्छा बनाया जाएगा, वहाँ पे इकोनॉमिक्स, वहाँ पे इंडस्ट्रीज ग्रो की जाएंगी हर तरह की, वहाँ पे जॉब, वहाँ पे इन्वायरमेंट, यहाँ पे अच्छे इंडस्ट्रीज, अच्छे रोड, अच्छे गवर्नमेंट की पॉलिसी, अच्छे इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन की पॉलिसी सब लगाई जाएंगी। तो उससे related this has been done to increase export, growth in employment opportunity, revolutionise the industrial growth. तो ये सब करने के लिए तो एक इसमें से चार आपको याद रखना है। एक है दिल्ली मुंबई जैसा मैं बता रहा था, फिर ये दिल्ली मुंबई हो गया, फिर अमृतसर पंजाब से लेके कोलकाता तक हमारे, ठीक है, कोलकाता कब काटा, कोलकाता। फिर आप यहाँ से जाइए मुंबई से लेके बेंगलुरु तक, अब बेंगलुरु से लेके चेन्नई तक, और इसके अलावा गाइस छः है हमारे पास, तो ये एक हो गया अमृतसर से एक, ये दो, ये तीन, ये चार, और एक हमारे पास है कोलकाता तक। तो ये छः इस तरह से आप याद रखिए, बी एम आई सी ये सब है। चलिए अब ये गाइस हम लोग करेंगे classification of India. Manufacturing industries are broadly classified into basis of size, source of raw material, nature of product and ownership. तो साइज कितना बड़ा है इंडस्ट्रीज का, मतलब कि छोटी मोटी है या बहुत बड़ी है। रॉ मटेरियल का सोर्स क्या है, जैसे कि किसी के लिए फ्रूट जूस बनाने वाली कंपनी के लिए फ्रूट होगा, लेकिन स्टील बनाने वाले के लिए आयरन होगा, उस हिसाब से भी है। और nature of product and ownership, तो कौन ओन करता है, कैसे किया जाता है, तो वो सब से रिलेटेड क्लासिफिकेशन है। तो गाइज ये क्लासिफिकेशन मोस्टली मैं नेक्स्ट लेक्चर में करूँगा, एंड वहाँ से हम लोग को सिर्फ एक दो लेक्चर या देखूंगा एक ही लेक्चर में से ख़त्म कर दूंगा अच्छे से बता के। तो गाइज सपोर्ट ज़रूर दिखाना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों, संग संगिनियों, बंधु बंधनियों, फ्रेंड, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड सब में इसे शेयर करिए, ब्रदर एंड सिस्टर्स में भी इस करिए इसे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day at sayonara. लेकिन वादे के साथ ज़रूर मिलेंगे दोबारा बच्चों, ज़रूर मिलेंगे।